नमस्कार मैं हूँ आपके साथ सप्रमत देश्या और आप देख रहे हैं आर्पियस समाच्छा हिंदी न्यूश्यनल जो रखता है राच समाच के हर खबर पर अपनी कड़ी नज़र देश उप्रदेश की खबरों के साथ आपके समाच्छ आसपास की घटनाओं से हम कराते हैं आपको रूबरू तो आये चलते हैं कुछ खबरों की और जिले में तैनात दरोगा जगिंद्र सिंग पर उन्नाओ की एक लड़की को ले जाने के आरोप में लखनों की कोटवाले कृष्णानगर में रिपोर्ट दर्च कराई गई है दरोगा पालिया थाने में 6 दिसंबर 2022 को रवाना होने के बाद लापता हैं उधर लड़की भी लापता बताई जा रही है दरोगा की पत्नी ने भी उसके लापता होने की शिकायत से कि है बताते चले कि जले पहले पाल्याथाने में तैनाती थी उसी दुरान दरोगा की पत्नी ने सीओ से मिलकर किसी बात खुले कर शिकायत की थी इसके बाद एसपी ने दिसंबर के पहले सब्दा में दरोगा को लाइन हाजिर कर दिया था बताते चले की पल्याथाने सी 6 दिसंबर को दरोगा पुलिस के तलाश भी तेज़ कर दी गई है लकनौ से कृष्णा नगर के बरिगमा में किराये पर रहने वाली लड़की के पिता ने रिपोर्ट में लिखाया है कि उनकी बेटी पढ़ने कि लकनौ में रहती थी 9 दिसंबर 2022 को वह घर आई थी 12 दिसंबर 2022 को वह फिर लकनौ चली गई थी इसके बाद से उसका कुछ पता नहीं चल रहा है लकनौ में लड़की की सहलियों से पता चला है कि दरोगा जगेंद्र सिंग उससे अपने साथ कहीं ले गया है बताते चले पूरों में और ना जिले में बतर चौकी इंचार्स तैनाती के दोरान भी दरोगा का एक लड़की भगाने संबंधी मामला संग्यान में नहीं है